फिर जियांग जैंग से मिलने जाती है, जहां जैंग भी उसको थैंक्स बोलती है और बातों बातों में उससे पूछती है कि आपको जाओ कैसा लगता है और अगर आप चाहो तो मैं आप दोनों को मिला सकती हूँ। लेकिन जियांग उसे मना कर देती है और कहती है कि मैं बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं हूँ। कि तभी जाओ भी वहाँ आ जाता है और ये देखकर जियांग कहती है कि मेरे हॉरोस्कोप के हिसाब से जाओ नाम बिल्कुल भी ठीक नहीं है। तो जैंग उससे कहती है कि आपने कुछ सुना है जाओ के बारे में, क्योंकि जाओ बहुत अच्छे हैं और इनकी ex-wife बिगड़ी हुई थी, इसी वजह से इनका डाइवोर्स हुआ था। जाओ कहता है कि वो और मैं एक दूसरे के लिए कंपैटिबल नहीं थे, जिसे सुनकर जियांग गुस्से में वहाँ से चली जाती है और ये देखकर जाओ उसके पीछे जाता है और पूछता है कि तुम मुझसे इस बात पे नाराज़ हो गया कि मैं डिवोर्सी हूँ, और मैं तुम्हें बता दूँ मेरी शादी भी मेरे दादा ने ज़बरदस्ती कराई थी। जियांग कहती है कि मुझे क्या मतलब है इस बात से कि आपने क्यों शादी करी और कब की, और ना ही मैं आपसे गुस्सा हूँ, और मुझे बस जैंग के लिए नहीं बल्कि उन सभी लड़कियों के लिए बुरा लग रहा है जिनका सपना आपकी वाइफ बनने का था, जो कि आपकी ex-wife की वजह से टूट गया था। तो जाओ कहता है कि इसमें जैंग कहाँ से आ गई, वो बस मेरी तरफ से बोल रही थी और अब मुझे भी बुरा लगता है कि मैंने अपनी ex-wife के साथ अच्छा बिहेव नहीं किया, क्योंकि मैंने आज तक उसे कभी देखा तक नहीं। जियांग कहती है कि मुझे इस बात से मतलब नहीं है कि आपने क्या किया और क्या नहीं। ये सुनकर जाओ कहता है कि ये सब तुम जानबूझ के कर रही हो ना मुझे अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए। जियांग हैरान होकर कहती है कि अट्रैक्ट, मैं तो इंटरेस्टेड तक नहीं हूँ और वैसे भी मुझे जाओ नाम के लोग बिल्कुल भी पसंद नहीं है, और ये बोलकर वहाँ से चली जाती है। वहीं जाओ भी अपने मैनेजर से कहता है कि पता करो डॉक्टर जियांग इन दो सालों में कहाँ थी और क्या पहले भी वो मुझसे कहीं मिली है। इसके बाद हम देखते हैं जियांग की फ्रेंड शाउटिन उससे मिलने हॉस्पिटल आती है और कहती है कि तुमने जाओ की गर्लफ्रेंड की सर्जरी क्यों की। तो जियांग उसे बताती है कि उसने हॉस्पिटल में बहुत डोनेशन की थी और इससे पहले मैं एक डॉक्टर भी हूँ जहाँ लोगों की जान बचाना मेरा फ़र्ज़ है। शाउटिन कहती है कि तुम्हारी जगह मैं होती ना तो उस घटिया इंसान को अच्छा सबक सिखाती, जिसे जाओ वहाँ से जाता हुआ सुन लेता है और पूछता है कि मैंने तुम्हारे और तुम्हारी फ्रेंड के साथ ऐसा क्या किया है जो तुम ये सब बोल रही हो। तो ये सब देखकर वहीं खड़ी जियांग बात को संभालते हुए कहती है कि ऐसा कुछ नहीं है, बस टिन को लगता है कि इतनी कॉम्प्लिकेटेड सर्जरी करने के लिए मैंने आपको बहुत कम चार्ज किया है।
जाओ कहता है कि क्या कहना चाहती हो कि मैंने कम डोनेशन दी है? जियांग कहती है नहीं ऐसा नहीं है, बस टिन ये सब मजाक में बोल रही थी, आप इसे सीरियसली मत लो। वहीं जाओ टिन से ही पूछता है कि तुम शाओडोंग कंपनी की बेटी हो ना? तो शाओटिन उसे मना कर देती है, लेकिन जाओ कहता है कि मुझे अच्छे से याद है और ये बोलकर वहाँ से चला जाता है, जिसे देखकर शाओटिन परेशान हो जाती है और कहती है कि कहीं ये मेरे डैड की कंपनी से बदला तो नहीं लेगा ना। तो जियांग उसे समझाते हुए कहती है कि इतना बुरा तो नहीं लगता। फिर हम देखते हैं कि जियांग को पता चलता है कि जाओ उसके फ्लैट के सामने ही रहता है, जहां जाओ को देखकर जियांग छुप जाती है और बाद में शाओटिन उससे पूछती है कि आखिर तुम दोनों के बीच में क्या चल रहा है, कहीं वो तुम्हें पहचान तो नहीं गया। जियांग उसे बताती है कि ऐसा कुछ नहीं है, उसने आज तक मुझे देखा तक नहीं था, वो बस डॉक्टर जियांग को जानता है। शाओटिन कहती है कि इसका यही मतलब है कि तुम लोग तो अलग हो गए, लेकिन तुम्हारी किस्मत अभी भी एक है जो कि एक दूसरे से जुड़ी हुई है और क्या पता बाद में तुम दोनों की दोबारा शादी हो जाए। कि तभी शाओटिन के पास एक कॉल आती है जिसे सुनकर वो परेशान हो जाती है और जियांग को बताती है कि जाओ ने मेरे डैड की कंपनी की सारी कोलैबोरेशंस रोक दी हैं और वो मुझसे बदला ले रहा है, जिस वजह से वो दोनों जाओ के ऑफिस उससे मिलने जाती हैं। लेकिन जाओ का ऑफिस स्टाफ उन्हें बताता है कि आप लोग बिना अपॉइंटमेंट के उनसे नहीं मिल सकती। कि तभी मैनेजर भी जाओ के कहने पर जियांग के पास आकर उससे कहता है कि बॉस यहाँ नहीं है, वो कंट्री से बाहर गए हैं मीटिंग के लिए। ये सुनकर जियांग भी कहती है कि ठीक है, तो उन्हें भी बता देना कि जैंग की बीमारी अभी पूरी तरह से ठीक नहीं हुई है और उन्हें मेरे पास ही आना पड़ेगा। और वैसे भी शाओटिन ने ऐसा कुछ नहीं बोला था जहां उसे दूसरा मौका ना दिया जा सके। तो ये सुनकर मैनेजर कहता है कि अब कुछ नहीं हो सकता, हमारी कंपनी ने जैंग की कंपनी के साथ कोलैब कर लिया है और अब हम अपना डिसीजन नहीं बदल सकते। वहीं जियांग सोचने लगती है तो ये सब जाओ ने जैंग के लिए ही किया है और कहती है कि क्या हुआ अगर तुम मुझसे नहीं मिल सकते, कोई और तो ऐसा है ना जिसके तुम अभी भी सारे ऑर्डर्स मानते हो। और ये बोलकर वो जाओ के दादा के पास उनकी हेल्प के लिए जाती है, जहां दादाजी भी जाओ को घर बुलवाते हैं और उसे बताते हैं कि जियांग उससे मिलने आई है और वो खुद भी जियांग से मिलकर बहुत खुश होते हैं। फिर जैसे ही स्टाफ के बताने पर जियांग को पता चलता है कि जाओ घर आ रहा है, वो हैरान हो जाता है क्योंकि उसे तो यही पता था कि जाओ मीटिंग के लिए बाहर गया था, जिस वजह से वो बहाना बनाकर वहाँ से जाने लगती है। मगर दादाजी उसे रोक लेते हैं और कहते हैं कि तुम ऐसे नहीं जा सकती, हम सभी लोग एक साथ मिलकर डिनर करेंगे क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया।
मगर जियांग उन्हें मना कर देती है और कहती है कि डाइवोर्स के बाद हम ऐसे डिनर करेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा। तो दादाजी कहते हैं कि कोई बात नहीं, तुम लोग फ्रेंड्स भी तो रह सकते हो ना। सो गाइस अब नेक्स्ट पार्ट में देखते हैं क्या जाओ को पता चल जाएगा जियांग उसकी ex-wife है या जियांग वक्त रहते वहाँ से चली जाएगी।